सीधे BJP की press conference का sambit patra ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
Rahul Gandhi, why are you acting as an ally of Pakistan is our question. आप राजनीति करिए, हिंदुस्तान पे हर विषय पे प्रश्न पूछिए, किंतु हर विषय पे Pakistan को ऑक्सीजन देने का काम ये आप जो कर रहे हैं, और Pakistan को केवल ऑक्सीजन नहीं, मैं आपको याद दिलाऊं, इन्होंने अपना एनवॉय भेजा था congress party ने जाके Pakistan में modi के खिलाफ कैंपेनिंग करने के लिए। modi को हटाना होगा। ये, ये ऐतिहासिक सेंटेंस किसने कहा था? मणिशंकर अय्यर। Pakistan के मीडिया में बैठ के एंकर के सामने यह कहना कि modi को आपको हटाना होगा, वो तो वहां का एंकर अवाक रह गया और कह रहा है हम कैसे हटाएं। कुछ तो रिश्ता है, some connection between these two, Pakistan and the Congress party, वरना ये बार-बार नहीं होता है। Too many coincidences show that there is some kind of conspiracy which is brewing inside. बंधुगण, ये बहुत ही आज दुखद विषय है, बहुत दुख के साथ हम ये कह रहे हैं कि हम राजनीतिक प्रतिद्वंदी हो सकते हैं, मगर जिस प्रकार से congress party व्यवहार कर रही है, this does not behove of a political opponent, this behoves of some kind of larger conspiracy. गैरों से निपट लेना तो बिल्कुल आसान है, गैरों से निपट लेना तो बिल्कुल आसान है, हमने करके दिखाया सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक। गैरों से निपट लेना तो बिल्कुल आसान है, अपनों में गैर छुपा है पर्दा को डाल के, अपनों में गैर छुपा है, पर्दा नहीं नकाब पहन के, अपनों में गैर छिपा है नकाब पहन के, जब अपने ही दगा दें तो दुश्मनों का क्या, जब अपने ही दगा दे तो दुश्मनों का क्या, अपने ही घर में रखे हैं हम अजगरों को पाल के, अपने ही घरों में रखे हैं हम अजगरों को पाल के। अब बाकी अजगरों का नाम मैंने नहीं लिया है। This is a question which is left to the people of India. ये ajgar कौन है? ये ajgar कौन है जो अपने देश को, अपनी मां को निगल जाना चाहता है? ये ajgar कौन है? People of India will give this ajgar a befitting reply democratically. और बंधुगण, अभी मैं जब आया टीवी पे इन्हीं अजगरों द्वारा कुछ ग्राफिटी चलाया जा रहा था, टीवी पे मैं काट के लाया हूं, मैंने चैनल्स के नाम काट दिए हैं ताकि आप सब इसे देख सके। modi डाई, ये आप चलाएंगे, modi तो मर जाओ, इस प्रकार का ग्राफिटी आप चलाएंगे। अब this kind of placards you will hold. ये चैनल्स में मैं प्रिंट आउट निकाल के ला रहा हूं बेंगलुरु के अंदर जिस प्रकार की आप पोस्टर्स और ग्राफिटी चला रहे हैं, wishing death to our prime minister, this is absolutely condemnable. आप प्रोटेस्ट करिए, but for God's sake don't turn enemy to your own state by wishing death of our beloved prime minister. What kind of statement is this? बहुत सारे स्टेटमेंट है, आरएसएस टेररिस्ट, मैं ये सब दिखाना नहीं चाहता हूं, मगर I was really caught up with this, this graffiti, which is extremely, extremely, extremely condemnable. Thank you, my friends. Any question?
<laughs> ajgar एक ही बार निकलता है, उसी में पकड़ना पड़ेगा। <laughs> अब ajgar आपके सामने है, बार बार ajgar नहीं निकाला जा सकता है।
संबित जी,
नहीं, सामने ही है, देश के सामने है आप, मतलब आप ही तो देश हैं।
संबित जी, कल rahul gandhi ने कहा कि प्रधानमंत्री अगर इतना ही उनको विश्वास है सीएए के पक्ष में लोग हैं तो स्टूडेंट्स के बीच में बिना सुरक्षा के जाके दिखाए।
rahul gandhi जी ने प्रधानमंत्री को चैलेंज दिया है स्टूडेंट्स के बीच जाने के लिए। प्रधानमंत्री 2019 में लोकतांत्रिक तरीके से वोट के माध्यम से सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं। स्टूडेंट्स अर्थात यूथ, महिला, बच्चे, बड़े, प्रौढ़, प्रोफेसर्स, टीचर्स, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, सबके बीच में जाके अपने विजन और अपने पॉलिसी को रखने के बाद वो इस देश के सर्वाधिक लोकप्रिय प्रधानमंत्री बने। किंतु भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अल्लाह, इंशा अल्लाह, तुम कितने अफजल मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा। फ्री कश्मीर, ये जो दहशतगर्दी है कश्मीर में उसके पीछे वर्दी है। आपको क्या लगता है इसके पीछे प्रधानमंत्री को खड़ा होना चाहिए? इसके पीछे आपको और मेरे को खड़ा होना चाहिए? इसके पीछे केवल और केवल rahul gandhi खड़े हो सकते हैं। देश के संविधान को मानने वाला कोई भी व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता।
सर, rahul gandhi ने एक और सवाल किया वहाँ पर प्रधानमंत्री modi को लेकर कि राष्ट्र को विचलित करने की राजनीति प्रधानमंत्री modi कर रहे हैं, राष्ट्र को एक साथ लेके चलने की राजनीति।
नहीं, rahul gandhi कहते हैं कि राष्ट्र को विचलित करने वाली राजनीति modi जी कर रहे हैं। For your kind information, rahul gandhi ji का निकनेम राष्ट्र नहीं है। rahul gandhi जी विचलित हैं, राष्ट्र विचलित नहीं है। इसलिए rahul gandhi जी ये जो खुशफहमी में रह रहे हैं कि वही राष्ट्र हैं, India is Indira and Indira is India, Rahul is India and India is Rahul, ऐसा नहीं है। He is not राष्ट्र, वो विचलित जरूर हैं, राष्ट्र विचलित नहीं है।
संबित जी, महंगाई पर आपका क्या स्टैंड है?
Only lady has come. Yes.
What do you have to really say about what Satya Nadella has really said in reference to the CAA?
See, he has given a clarification also. मैं, मैं इसको हिंदी में भी बोल दूंगा। He has, he, Payal ji, he, uh, he has given a clarification also, and he has said that, uh, every country has the right to protect one's border. Every country has the right to look after its national security as, uh, frame policies for the immigration. So, of course, that's what the government of this country has done. We have framed policy. We are looking after our national, uh, security, and we are looking after and protecting our borders. As far as Nadella ji saying that, well, he would be happy if some immigrant Bangladeshi becomes the CEO of, uh, Microsoft tomorrow, I would say that, well, yes. I mean, as far as immigrants are concerned, there is a process of citizenship in this country. Anyone can apply for citizenship, even the Prime Minister has said. Once they apply for the work permit, once they apply for citizenship, if they become citizens, as many have become citizens, of course they can do whatever constitution bestows upon them in this country.
देखिए, जहां तक सत्य नडेला जी का ये जो वक्तव्य कल आया था, उसके बाद उन्होंने एक क्लैरिफिकेशन भी दिया है। उन्होंने कहा है कि कोई भी राष्ट्र, उसका ये अधिकार है कि बॉर्डर सिक्योरिटी को लेकर वो आइन बनाए, वो कानून बनाए, अपने नेशनल सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर वो चिंतित हो और सिटीजनशिप को लेकर, इमिग्रेशन को लेकर वो कानून बनाए। हमारी सरकार ने भी संविधान संवत तरीके से यही किया है। जहां तक नडेला जी का ये कहना है कि वो खुश होंगे अगर कोई इमिग्रेंट बांग्लादेशी, कोई घुसपैठिया बांग्लादेशी किसी दिन हिंदुस्तान में किसी कंपनी का सीईओ बने, तो हम इतना ही कहना चाहेंगे, इसका प्रावधान हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान में इस रूप में है कि कोई भी व्यक्ति भारत में तय रूल्स के अनुसार अप्लाई कर सकता है नागरिकता के लिए। अगर उसे नागरिकता मिलती है या उसे वर्क परमिट मिलता है तो वो भारत में काम भी कर सकता है और अपने टैलेंट के आधार पर कहीं भी आगे बढ़ सकता है।